रूस का लूना 25 स्पेसक्राफ्ट क्रैश हो गया है। जहां स्पेस एजेंसी रॉसकॉस्मोस ने रविवार को इसकी जानकारी दी। स्पेस एजेंसी ने बताया कि शनिवार शाम 5:27 पर उसका स्पेसक्राफ्ट से संपर्क टूट गया था। प्री लैंडिंग ऑर्बिट बदलने के दौरान इसमें गड़बड़ी हुई थी। लूना को 21 अगस्त को चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड होना था। रॉसकॉस्मोस ने बताया कि लूना 25 के फ्लाइट प्रोग्राम के अनुसार प्री लैंडिंग कक्षा में प्रवेश कराने के लिए कमांड दिया गया था। ये कमांड भारतीय समय अनुसार शनिवार दोपहर 4:30 बजे दिया गया। इस दौरान लूना पर इमरजेंसी कंडीशन बन गई क्योंकि स्पेसक्राफ्ट एक्चुअल पैरामीटर के अनुसार थ्रस्टर फायर नहीं कर पाया। स्पेस एजेंसी ने कहा कि शुरुआती एनालिसिस के नतीजे ये बताते हैं कि कैलकुलेशन से जो पैरामीटर सेट किए गए थे उन पैरामीटर से स्पेसक्राफ्ट डिविएट हो गया। कैलकुलेटेड वैल्यू जितनी चाहिए थी उससे कई ज़्यादा थी। उसे थ्रस्टर ज़्यादा देर के लिए फायर हुए और स्पीड कम होने से स्पेसक्राफ्ट एक ऑफ डिज़ाइन ऑर्बिट में चला गया और चांद पर जाकर क्रैश हो गया।